हेलो दोस्तों, welcome to the revision IAS। जैसे हम लोग बात कर रहे थे झारखंड की नदियाँ, और झारखंड की रिवर सिस्टम में हम लोगों ने झारखंड में सोन रिवर देखा था, उसके बाद नॉर्थ कोयल रिवर देखी, उसके बाद कन्हर रिवर देखी, फिर हम लोगों ने देखा और भी कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं नॉर्थ कोयल की, जैसे कि बूढ़ा रिवर हो गया, औरंगा हो गया, अमानत रिवर हो गया। ये सब जो है हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं झारखंड की रिवर सिस्टम में। आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे दामोदर नदी की। तो हम लोग जो है अभी तक कर चुके हैं सोन रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज। सोन रिवर का ओरिजिन स्थान अमरकंटक हिल से होती है। ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो घग्गर हो गया, जोहिला, छोटी महानदी, बानस, गोपाल, रिहान, कन्हर एंड नॉर्थ कोयल। और वही जो है नॉर्थ कोयल की भी ट्रिब्यूटरीज बात की थी हम लोग, जैसे कि बूढ़ा रिवर हो गया, उसके बाद जो है औरंगा हो गया, अमानत रिवर हो गया। तो ये सब हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज जो है हम लोग नेक्स्ट रिवर को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट रिवर जो आएगी वो आएगी दामोदर रिवर। अब दामोदर रिवर की पहले बात करें तो रिवर में हम लोग देखते हैं टर्मिनोलॉजीज। हालांकि पहले भी हम लोग देखा था, लेकिन जैसे कि ट्रिब्यूटरीज को लेफ्ट एंड राइट बैंक में बहुत बार कंफ्यूजन होता है। सबसे पहले देखें कि टर्मिनोलॉजीज रिवर में तो जो ओरिजिन ओरिजिन को हम लोग उद्गम स्थान बोलते हैं और जहाँ पे एंड होता है उसको माउथ पॉइंट बोलते हैं या फिर मुहाना बोलते हैं। और left bank tributary right bank tributary के लिए जहाँ से रिवर ओरिजिन हो रही है उस डायरेक्शन से हम लोग जाएंगे जहाँ एंड हो रही है। और फिर हम जाते हुए देखेंगे कि जो लेफ्ट साइड की रिवर्स रहेगी उसको हम लोग लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी बोलेंगे और जो राइट साइड की रिवर रहेगी उसको हम लोग राइट बैंक ट्रिब्यूटरी बोलेंगे। हम लोग देखेंगे इस वीडियो में दामोदर रिवर जो झारखंड की एक अहम रिवर है। उससे पहले आप Revisionias को सब्सक्राइब कर सकते हो। अभी जो हम लोग JSSC CGL 2023 का जो सिलेबस है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं। दामोदर रिवर की बात करें तो इसका जो ओरिजिन पॉइंट है, वो जो ओरिजिन पॉइंट है वो लोहरदगा डिस्ट्रिक्ट में इसका ओरिजिन होता है। अब हालांकि है इसमें जो है और भी रीजन है, जैसे कि पलामू रीजन, कहा जाता है कि पलामू रीजन से भी ये नदी निकलती है। तो पलामू रीजन या फिर लोहरदगा रीजन दोनों से अगर क्वेश्चन आए, स्पेसिफिक ऑप्शंस रहे, दोनों में से करेक्ट आंसर कोई भी हो सकता है। अब जैसे कि ओरिजिन की बात करें तो लोहरदगा स्पेसिफिक जो ओरिजिन है, यानी कि जहाँ से इसका उद्गम स्थान है, लोहरदगा चूल्हा पानी रीजन, या फिर जो हिल्स की बात करें तो खमार पाथ हिल, जो खमार पाथ हिल है लोहरदगा में, वहाँ से जो है दामोदर रिवर की स्टार्टिंग होती है, यानी कि उद्गम होता है। वहीं माउथ की बात करें तो दामोदर रिवर जो है झारखंड को क्रॉस करते हुए वेस्ट बंगाल में जाके हुगली रिवर, जो हुगली रिवर है।
हावड़ा डिस्ट्रिक्ट में जाके मिलती है, नियर द डायमंड हार्बर। तो ये माउथ बनाती है हुगली रिवर में। तो हुगली रिवर का जो नाम है वो चेंज हो जाता है, जैसे कि गंगा आती है और फरक्का बराज में क्रॉस कर जाती है हुगली रिवर के तौर पे। फरक्का बराज के बाद जो है इस नदी का नाम चेंज होकर हुगली हो जाता है। वहीं पे जाके दामोदर जो है अपना मुहाना यानी कि जो माउथ है वो बनाती है। ये तो हम लोग बात की दामोदर रिवर की ओरिजिन की। हम लोग बात करें दामोदर रिवर जो है इसको सौरव ऑफ बंगाल भी कहा जाता है, क्योंकि ये जो रिवर है अपना जो पानी है कलेक्ट करके इस रीजन से इस रीजन से इस रीजन से जाके बंगाल में बाढ़ ला जाती है, इसीलिए जो है इसको सौरव ऑफ बंगाल भी कहा जाता है। लोहरदगा से ओरिजिनेट होके हजारीबाग, रामगढ़, बोकारो, धनबाद, रानीगंज, आसनसोल, दुर्गापुर, बर्धमान, बांकुरा ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स में फ्लो होते हुए जाके हुगली नदी से मिल जाती है। और फाइनली जो हुगली नदी है बे ऑफ बंगाल में जाके समा जाती है। हम लोग बात करें दामोदर रिवर की तो ये टोटल जो है, टोटल इसका लेंथ 592 किलोमीटर हो जाएगा, जो कि 290 किलोमीटर झारखंड में बहती है और 202 किलोमीटर लगभग, सॉरी 302 किलोमीटर लगभग वेस्ट बंगाल में बहती है। 290 प्लस 302 टोटल जो है 592 किलोमीटर इसका लेंथ है। दामोदर रिवर की ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज हैं दामोदर रिवर की, क्योंकि झारखंड की एक मेन नदी है दामोदर रिवर। तो इसके लिए जो ट्रिब्यूटरीज हो जाएंगी दामोदर रिवर की, जैसे कि हम लोग देखा अभी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, सबसे पहले जो ट्रिब्यूटरी हो जाएगी वो हो जाएगी कोनार रिवर। जो कोनार रिवर है दामोदर रिवर की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो जाएगी। नेक्स्ट रिवर जमुनिया हो जाएगा। जो थर्ड रिवर हो जाएगा बराकर रिवर, वो जो है दामोदर बैंक की इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरी हो जाएगी। और उसके बाद जो है नूनिया रिवर भी एक ट्रिब्यूटरी है दामोदर रिवर की, और एक जो है सली रिवर, ये भी एक ट्रिब्यूटरी है दामोदर रिवर की। ये सारी ट्रिब्यूटरी जाके दामोदर रिवर में मिलती है और फाइनली जो दामोदर रिवर है हुगली रिवर में जाके मिलती है, और जो हुगली रिवर है फाइनली बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है। और भी ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो जैसे कि बोकारो रिवर जो है कोनार रिवर में जाके मिलती है, और ऐसी ट्रिब्यूटरी जैसे कि बराकर, कोनार, बोकारो, हारो, जमुनिया, घारी, गुइया, खड़िया एंड भेड़ा। भेड़ा रिवर भी एक इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि भेड़ा रिवर जाके दामोदर रिवर से मिलती है, वहाँ पे जाके जो है एक फॉल का निर्माण होता है, जो कि हम लोग देख सकते हैं जो फॉल है वहीं पे एक टेम्पल भी है, छिन्नमस्तिका के टेम्पल, और इसको हम लोग रजरप्पा फॉल भी बोलते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से रिवर के ऊपर रजरप्पा फॉल है, तो जो भेड़ा रिवर है वो सही आंसर हो जाएगा। ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज थी दामोदर रिवर की। हम लोग बात करें तो जो है बराकर रिवर जो है वो जाके दामोदर रिवर से मिलती है चीराकुंड वाले रीजन में।
और जो मेजर डैम्स की बात कर ले तो जो डीवीसी था यानी दामोदर वैली कॉरपोरेशन, उसके तहत कुछ कुछ मेजर डैम्स बनाए गए हैं। अब दामोदर बेसिन के अंदर जो है मेजर डैम्स जो हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डैम्स कौन से हैं, हम लोग उसकी बात कर लें तो ये जो है ये दामोदर रिवर जा रही है पिंक कलर में, और उसके बाद जो है एक कोनार रिवर यहाँ पे है। जो कोनार रिवर है उसके ऊपर एक कोनार डैम का निर्मित हुआ है। उसके बाद तिलैया डैम जो है बराकर रिवर, बराकर रिवर में निर्मित हुआ है। और फिर माइथोन डैम भी बराकर रिवर में ही है। तो दो डैम जो है बराकर रिवर में है। और वहीं तेनुघाट डैम जो है दामोदर रिवर में है और पंचेत डैम जो है वो भी दामोदर रिवर में है। अब देखिए कि हम लोग इसी को हम लोग और एक बार देख सकते हैं। ये जो है दामोदर रिवर जा रही है और फाइनली जाके वो हुगली रिवर से मिल जाती है। अब हम लोग बात करें तो जो है कोनार रिवर में कोनार डैम, बराकर रिवर में दो डैम है। एक तो तिलैया डैम है जो कि सबसे पहला रिवर, पहला डैम है डीवीसी के अंडर। तिलैया डैम जो है बराकर रिवर के ऊपर है। और वहीं बराकर रिवर जो है जहाँ पे दामोदर नदी जाके मिलती है, उसके जस्ट थोड़ी सी ऊपर जो है एक और डैम का निर्माण हुआ है जिसका नाम हम लोग माइथोन डैम बोल सकते हैं। ये धनबाद डिस्ट्रिक्ट के अंडर है। और बात करें तो तेनुघाट डैम, तेनुघाट डैम भी जो है दामोदर रिवर के अंदर है। और जो है पंचेत डैम, पंचेत डैम भी जो है दामोदर रिवर के ऊपर ही है। और बात करें तो और भी जैसे छोटी मोटी नदियाँ जो है दामोदर रिवर जाके मिलती है, जैसे कि नुनिया हो गया और सली रिवर। हम लोग डीवीसी की बात करें तो जब सबसे पहले रिवर, जो सबसे पहला डैम है दामोदर वैली कॉरपोरेशन के अंदर, तिलैया डैम 1953 में ही बना था, जो कि बराकर रिवर के ऊपर है। और वहीं 1955 तक आते आते कोनार रिवर के ऊपर भी कोनार डैम बना, यानी सबसे पहला डैम यहाँ पे बना तिलैया डैम बराकर रिवर के ऊपर। 1955 में कोनार डैम बना कोनार रिवर के ऊपर। और उन्नीस सौ सत्तावन में जो है माइथोन डैम बना, यानी कि ये जो डैम है बराकर रिवर के ऊपर माइथोन डैम, ये जो है उन्नीस सौ सत्तावन में जाके बना। ये उन्नीस सौ तिरपन में है और ये उन्नीस सौ पचपन में। वहीं पंचेत डैम की बात करें तो ये जो है 1958 में जो है पंचेत डैम का निर्माण हुआ था। और लास्ट में एट द लास्ट जो है तेनुघाट डैम, तेनुघाट डैम का जो निर्माण है वो 1978 में हुआ था। ये दामोदर रिवर पे है। तेनुघाट डैम एंड पंचेत डैम जो है दामोदर रिवर में है और बाकी सारी जो डैम्स हैं दामोदर रिवर की ट्रिब्यूटरीज में है। तो तेनुघाट एंड पंचेत दामोदर पे है, माइथोन, तिलैया एंड कोनार डैम जो है उनकी ट्रिब्यूटरीज पे है।
नेक्स्ट बात करें तो बराकर रिवर, जो कि दामोदर रिवर की इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है। अब जैसे कि बराकर रिवर की ओरिजिन की बात करें तो पदमा रीजन से इसका ओरिजिन होता है, हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट से, और ये टोटल रिवर की जो लेंथ है लगभग 225 किलोमीटर फ्लो करती है। उसके बाद जाके दामोदर रिवर से मिल जाती है। अब जहाँ पे मिलती है दामोदर रिवर से, धनबाद के बाद जो एरिया आता है वहाँ पर जाके दामोदर रिवर से मिल जाती है। उस रीजन को हम लोग चीराकुंड भी, चीराकुंड के नाम से भी जानते हैं। या फिर जैसे दिसेरगढ़, आसनसोल, बर्धमान डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वेस्ट बंगाल के अंदर ये रिवर जो है बराकर रिवर जाके दामोदर रिवर से मिल जाती है। तो इसका ओरिजिन पॉइंट में भी क्वेश्चन आए तो हजारीबाग रीजन हो जाएगा, पदमा रीजन हो जाएगा। और वहीं इसका मुहाना यानी कि माउथ पॉइंट पूछे तो दिसेरगढ़ रीजन हो जाएगा आसनसोल का। और वहीं फाइनली जो है जाके गंगा से जाके मिल जाती है दोनों नदियाँ, और फिर जो गंगा जो कि हुगली नाम से जाना जाता है वो जाके बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। हम लोग आगे बात करें तो जो है बराकर की ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो उसरी रिवर एक ट्रिब्यूटरीज है और फिर दूसरी ट्रिब्यूटरीज है बरसोती। और यहाँ पे तिलैया डैम जो है बराकर रिवर में ही बनाया गया है, जैसे कि हम लोग पढ़ चुके हैं। और फिर एक डैम और है जिसका नाम माइथोन डैम है। अब कुछ कुछ टेम्पल्स भी जो हैं बराकर रिवर के ऊपर ही है, जैसे कि राज बालू का जैन टेम्पल, राज या फिर रुजू बालू का, रुजू बालू का जैन टेम्पल जो कि गिरिडीह के अंदर है। ये जो है कौन सी नदी किनारे है, तो ये बराकर रिवर के अंदर है, बराकर रिवर के किनारे है, सॉरी। उसके बाद बात करें तो सेकंड टेम्पल जो इम्पोर्टेंट टेम्पल है कल्याणेश्वरी टेम्पल, कल्याणेश्वरी देवी टेम्पल जो कि माइथोन डैम के नज़दीक में है। और ये कौन से नदी के किनारे में है, तो ये बराकर रिवर के किनारे में है। और इसमें कौन सी देवी की पूजा होती है, शक्ति देवी है, उनकी पूजा होती, शक्ति की पूजा होती है। तो दो इंपॉर्टेंट टेम्पल्स है बराकर रिवर के अंदर, ये याद रखने हैं। एक तो रुजू बालू का जैन टेम्पल है और एक कल्याणेश्वरी देवी टेम्पल है। दो मंदिर याद रखने हैं। तो हम लोग देखें इस वीडियो में कि सबसे पहले दामोदर रिवर देखें, उसकी ट्रिब्यूटरीज देखें, और उसके बाद बराकर रिवर देखें, उसकी ट्रिब्यूटरीज देखें, ओरिजिन पॉइंट देखें, माउथ पॉइंट देखें, मुहाना देखें, कितनी डिस्टेंस तक बहती है वो देखें। तो जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं सारे कुछ कवर हो चुके हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे Punpun river, Phalgu river, Ajay river, Mayurakshi river, Sakri river और भी जितने इंपॉर्टेंट rivers झारखंड में, जैसे कि साउथ कोयल हो गई, शंख हो गई, स्वर्ण रेखा हो गई, ये सारे रिवर्स के ऊपर हम लोग बात करेंगे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए जय हिंद।